नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका, आपके अपने YouTube चेनल में तो आज हम बात करने वाले हैं राजस्तान सिख्ष्या विभाग के अंतरगत रिक्त चल रहे वर्तमान में पदों की संख्या के बारे में जिसके काण क्या है जो हाली सिक्स्या व्यवस्ता है वो भी इससे परभावित हो रही है ये निउस पेपर किया कटिंग है इसमें देख सकते हैं परदेश के स्कूलों में सिक्सकों की एक पॉइंट 24 लाख पद खाली है यानि एक लाग चोबिस हजार पद वर्तमान में राजस्तान में केवल क्या है भी सिक्स्या विभाग के अंतरगत सिक्सकों के खाली पड़े हैं व्यक्यताओं वे सेकंड ग्रेड सिक्सकों के 66 हजार पद खाली होने से व्यवेस्ता हो रही परभावित करमोनत स्कूलों में दस साल से नहीं मिले कई विश्यों के व्यक्यता देखिए राजस्तान में किस प्रकार से चो सिक्स्या विवस्ता है वो परभावित हो रही है क्योंकि व्यक्यताओं सेकंड ग्रेड को मिलाकर कुल 66,000 वर्तमान में खाली पत चल रहे हैं इसके लावा टोटल की बात करें तो एक लाग 24,000 से भी ज़्यादा पत क्या है वर्तमान में शिक्स्या विवाग में खाली है इन खाली पतों की बात करेंगे परधानाचारिय के कितने पत हैं पुस्तकालिय अदेक्स यानि लाइब्रेडियन के कितने पत हैं लैब टेक्निशियन के कितने पत हैं फर्स्ट ग्रेड के कितने हैं सेकंड ग्रेड के थर्ड ग्रेड के व्यक्यताओं के ये सभी कुल मिलाकर एक लाग 24,000 पत वर्तमान में रिक्त है और इने रिक्त पतों के कार्ण क्याएबी जो सिक्ष्या ववेस्ता है वो भी क्या है भी परभावित हो रही है कर्मोनज जो स्कूल थे उनमें 10 साल हो गए है यानि लगबक दो सरकारे चली गई लेकिन अभी भी क्या है कई विश्यों के जो व्याक्यता है उनको नहीं मिल रहे है बोर्ड की कक्षैं भी क्या है भी परभावित हो रही है तो सरकार को इसके लिए चाहिए कि जल से जल ये जो पद है एक लाग चोबिस हजार खाली पड़े हैं इनमें से लगबक पदों पर क्या है नई वेकैंसी निकाले वर्तमान में बात करें शिक्सकों की तो काफी पद खाली है इसके लाग जो लाइब्रेरियन हैं उनके भी हजारों पद वर्तमान में खाली पड़े हैं केवल सवीकरती कुछ पदों पर मिलती है तो ये सरकार को आप सकता है इस बार कि जो नई भरतिया निकाले वो जादा से जादा पदों पर निकाले और इन पदों को भरे जाने की ववस्ता करे ताकि बेरोजगारों को भी रहत मिल सके और जो सिक्ष्या ववस्ता है वो भी कहें वर्तमान में प्रवावित ना हो खाली पदों की बात करें तो वर्तमान में जो खाली चल रहे पद है उनका विवरण भी दिया गया है ये देख सकते हैं आप परधानाचारिय की 6,331 पद खाली है उप परधानाचारिय की 11,949 काफी पद खाली है व्यक्यताओं की 14,195 सविकर्ती का जो इजार है 17,000 के आसप सिक्सक के 33,961 है एल टू के 16,539 है एल वन के 17,723 सारे रिक्सिक्सक यानि PTI के 38,22 लैब टेक्निसियन के 11,64 और पुस्चकाले अध्यक्स के 1809 तो ये वर्तमान में क्या है भी रिक्त पदों का क्या है ब्योरा है पुस्चकाले अध्यक्स की बात करें काफी जो पद है इनक सर्जित ही नहीं किये गए है तो भी आपके बहुत शारे ऐसे स्कूल है जिन में क्या है पुस्चकाले अध्यक्स का पद ही नहीं है तो काफी वर्तमान में जो पद है वो रिक्त पुस्चकाले अध्यक्स के पड़े है तो सरकार को जल्चे जल्चाहिए कि जो PTI की तरज प पर स्टापिंग पैटरन पुस्टकाले देक्स में भी लागू करे और इनके जो हजारों पद है जिनमें हजारों स्कूल है जिनमें क्या है वर्तमान में जो पद सर्जित नहीं होए उनका सर्जन करे और वर्तमान में नई भरती जो निकाले उनमें हजारों पद दे ताकि को भी रहत मिले पुष्ट काले अदेक्स से सम्दित इसके अलावा इनकी जो शिक्ष्या व्यवस्ता है वो भी परभावित ना हो तो ये सबसे बड़ी जो पुष्ट काले अदेक्स के अंतरगत है कि इसमें स्टाफिंग पैटरन लागू करने से हजारों पद वर्तमान में सर कि इसर न जाल रहे हैं सेकेंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड थर्ड ग्रेड के है पी टिए के है लैब टेकनीसियन के है इन सभी पदों पर वर्तमान में नई भरती ज्यादा से ज्यादा पदों पर निकाले हो और शिक्ष्या ववस्ता को तढ़ें से क्या है भी सुचारू र सक से कर्मोनच स्कूलों में अनिवारिय हिंदी अंग्रेजी के व्यक्यता के पद ही सरजित नहीं किये गई यानि सिख्षकों के भी ऐसे पद है जिनको सर्जित अभी तक नहीं किया गया है तो ये सर्जन भी किया जाई साथ में पिछले तीन वर्सों में कर्मोनच 6000 स्कूलों में व्यक्यताओं के पद सर्जित नहीं है यानि ये जो रिक्त पद दे रखे हैं इनमें सर्जित करने के बाद उर ज्यादा अधिक जो रिक्त दिया है वो होगी लेकिन वीतिय स्विकरती जारी नहीं की गई है पिछले तीन वर्सों में कर्मोनच 6000 स्कूलों में व्यक्यताओं के पद सर्जित कर दिये हैं लेकिन वीतिय स्विकरती जारी नहीं की गई है सेक्सिक गुणुता की बात तो की जाती है लेकिन दिरातल प्रकारिय नहीं होने पर बच्चों का अधियान बादित हो रहा है सरकार को सभी मुद्दों बर बच्चों के हित में एविलम फैसले लेने चाहिए उपेंदर सर्मा पर्देष महामतरी राजस्तान सिक्सक संग सेका इसी अनुसार सभी जो भी सिख्षक संग है पुस्कालेदेक संग है अन्य जो भी सिख्षा से समदिज्जू संग है उनको भई एक साथ क्या है मिलकर ये जो बेरोजगारों को रहत परदान करने का और साथ में क्या है जो चात्तर है उनकी जो सिख्षा वैस्ता है वो बादित ना हो इसी को मिलकर एक साथ अवाज उठाने चाहिए ताकि ये जो नई तबादला निती है वो जल से जल तियार की जाए डेपीसी की जाए सेटप परिवर्तन की कमी से जो सिक्सकों की कमी है उनको पूरा किया जा सके इसके अलावा जो पद सर्जन किया जाने है स्टापिंग को एक साथ मिलकर है वो अवाज उठानी चाहिए वर्तमान में पुस्काले देक्स के 1809 पद खाली है लेकिन इनके सर्जन में हजारों पद खाली हों तो इनकी भी क्या है जादा से जादा पदों पर नई वेकेंसी जल से जल जारी की जाए यही सभी को एक साथ मांग है वो